हेलो दोस्तों, एक बार फिर से एक नए वीडियो में हार्दिक।
फिर से है स्वागत है। मैं एक छोटा सा टॉपिक आपके सामने डिस्कशन करने जा रहा हूँ जिसका नाम है BCG vaccine. BCG vaccine immunization schedule के अंदर आती है और BCG वैक्सीन बहुत इसेंशियल है किसके अंदर, न्यूबॉर्न के अंदर। जब बच्चा क्या होता है, बर्थ लेता है, तो उस टाइम में क्या करते हैं अपन, BCG का टीका लगवाते हैं, ठीक है। तो BCG का टीका लगवाना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी नहीं, बहुत ज़रूरी है। सर क्यों लगाना है, कैसे लगाना है, क्या साइट है, क्या डोज है, कैसे लगाना चाहिए, सारा है अपन डिस्कशन ब्रीफली करेंगे, ठीक है। बिल्कुल शॉर्ट वीडियो बनाऊंगा और इसके अंदर हंड्रेड परसेंट आपको किसी भी एग्जाम के अंदर आपके क्वेश्चन है वो देखने को यहाँ से मिल सकते हैं। तो BCG का फुल फॉर्म अगर पूछी जा सकती है एग्जाम के अंदर कि BCG की फुल फॉर्म क्या है, तो बेसिलस काल्मेटिक गुरिन है। आया समझ में, क्या नाम है, BCG की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, तो BCG की फुल फॉर्म क्या है, तो बेसिलस काल्मेटिक गुरिन है, ठीक है। तो ये एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। दूसरी बात आपको ये ध्यान में रखनी है कि BCG होती है वो कैस, किस फॉर्म के अंदर होती है, तो BCG होती है वैसा वो किस फॉर्म के अंदर आपको देखने को मिलेगी, तो ये ऐसी होती है BCG. और BCG कैसी, किस फॉर्म के अंदर देखने को मिलती है, तो ड्राई फॉर्म के अंदर में देखने को मिलती है। किस फॉर्म के अंदर देखने को मिलती है, तो ड्राई फॉर्म के अंदर देखने को मिलती है। सर ड्राई फॉर्म के अंदर देखने को मिलती है, बिल्कुल ड्राई फॉर्म के अंदर होती है। इसको क्या करते हैं अपन, डिसॉल्व करते हैं। हाँ जी, क्या करते हैं अपन, इसको डिसॉल्व करते हैं। सर डिसॉल्व अपन किससे करेंगे, तो डिसॉल्व आपको ध्यान में रखना है, आपको Normal saline में करना है, ठीक है। किसमें करना है भाई साहब, Normal saline के अंदर करना है, Normal saline के अंदर करना है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ये फाइव स्टार क्वेश्चन है, ठीक है। आपको डिसॉल्व करना है, डिसॉल्व किस में करना है सर, Normal saline में करना है। सर कितना लेना पड़ेगा, Normal saline कितना लेना पड़ेगा sir, one M L normal saline लिया जाता है। ये दूसरा क्वेश्चन हो गया। तो ये एक ड्राई फॉर्म के अंदर होती है, ठीक है, ड्राई फॉर्म के अंदर होती है, डिसॉल्व करना पड़ेगा Normal saline के अंदर। आपको किस में करना है, Normal saline के अंदर करना है, ठीक है। डिस्टिल वाटर के अंदर नहीं करना है। डिस्टिल वाटर के अंदर आप मिजल्स की वैक्सीन होती है उसको किया जाता है। तो सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी किसको दोगे आप, Normal saline को दोगे। तो Normal saline के अंदर आपको क्या करना है, one M L normal saline को BCG का जो वैक्सीन होती है, BCG की जो वैक्सीन होती है, जो BCG की जो वैक्सीन होती है उसको क्या किया जाता है सर, डिसॉल्व किया जाता है, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। तो ये एक क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद रखिए, ठीक है। ओके, इतना ध्यान रखना है आपको। सेकंड थिंग, सेकंड बात आपको ये ध्यान रखनी है कि BCG का टीका है, BCG का टीका भाई साहब आपको एट बर्थ पे कितना लगाया जाता है, तो आपको मैं डोज बताऊंगा। आप क्या बताऊंगा, डोज। तो डोज जब एट बर्थ, आपको पहली बात तो ये एट बर्थ पे लगाया जाता है, एट बर्थ पे ये वैक्सीन कर दिया जाता है, वैक्सीनेशन कर दिया जाता है भाई साहब। कब किया जाता है, एट बर्थ पे किया जाता है। आया समझ में? जब बच्चा क्या कर लेता है, जन्म लेता है, उस टाइम में ये वैक्सीन कर लिया जाता है, वैक्सीनेशन कर लिया जाता है। तो भाई साहब आपके यहाँ पे जहन में आंसर क्वेश्चन आएगा कि वैक्सीनेशन वर्ड है वो किसने दिया, वैक्सीनेशन वर्ड है वो किसने दिया, तो वैक्सीनेशन वर्ड है वो एडवर्ड जेनर ने दिया था भाई साहब। किसने दिया था? एडवर्ड जेनर ने दिया था। आपको ये एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल गया। सर वैक्सीन नाम किसने दिया, आपको ये दूसरा क्वेश्चन यहाँ से आपको देखने को मिलेगा कि वैक्सीन नाम है वो किसने दिया था, तो वैक्सीन नाम है भाई साहब लुइस पाश्चर ने दिया था। किसने दिया था? लुइस पाश्चर ने दिया था। तो ये दो क्वेश्चन आपकी यहाँ आएंगे, एडवर्ड जेनर ने दिया था वैक्सीनेशन नाम, और वैक्सीन टर्म किसने दिया था? लुइस पाश्चर ने दिया था। आया समझ में? तो ये सर BCG का जो टीका है, BCG के वैक्सीनेशन है वो एट बर्थ पे लगाते हैं। क्या करते हैं? एट बर्थ पे लगाते हैं। तो सर एट बर्थ पे इसकी डोज क्या रहेगी? तो एट बर्थ पे इसकी डोज रहती है 0.05 ml। याद रखना 0.05 ml ये आपकी क्या रहती है, डोज रहती है। सर हमने ये लगाना भूल गए हैं और बच्चा हो गया वन मंथ का, कितना हो गया सर? वन मंथ का बच्चा हो गया। सर वन मंथ का बच्चा हो गया तो डोज आपकी डिफरेंस रहेगी। डोज कितनी रहेगी सर? 0.1 ml रहेगी, 0.1 ml रहेगी। ये आपको फाइव स्टार क्वेश्चन है दोनों की दोनों। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो BCG का वैक्सीन है, BCG का वैक्सीन एट बर्थ पे अगर लगाना है तो 0.05 ml लगाया जाता है, और वन मंथ का अगर बच्चा हो गया है तो आपको क्या करना है, 0.1 ml लगाना है। कितना लगाना है? 0.1 ml है आपको BCG का टीका है आपको लगाना होता है। सर BCG के टीका ये आपको ध्यान में रखना है। डोज आपको समझ में आ गई, ओके, तो इतना समझ में आ गया आपको। चलो अब नेक्स्ट पढ़ते हैं कि BCG का टीका होता है सर साइट क्या होती है, तो साइट के बारे में भी आपको ध्यान में रखना है। साइट क्या होती है सर, ये क्या है आपका, ये है आपका राइट आर्म, और ये कौन सा है, ये है लेफ्ट आर्म। तो आपको ध्यान रखना है लेफ्ट आर्म के अंदर लगानी है भाई साहब, लेफ्ट अपर आर्म के अंदर लगानी है, लेफ्ट अपर आर्म के अंदर आपको क्या लगानी है, BCG का टीका है वो लगाना है। सर सिरिंज की बात करें, सिरिंज कितने नंबर की रहेगी सर? सिरिंज रहेगी वो 26 नंबर की सिरिंज रहेगी। कितने नंबर की रहेगी? 26 नंबर की सिरिंज रहेगी। इसको अपन tubarculosis, tuberculo, tuberculin, tuberculin syringe भी बोला जाता है, सी सिरिंज बोला जाता है, ट्यूबरकुलिन सिरिंज के नाम से भी जानते हैं। कितने नंबर की? 26 नंबर की। सर साइट पूछी जाए तो लेफ्ट अपर आर्म के अंदर, यहाँ पे लेफ्ट अपर आर्म के अंदर लगाया जाता है। कौन सी मसल्स? Deltoid muscles. कौन सी मसल? Deltoid muscles. वैसा पूछा जाएगा आपको, यहाँ से आपका ये क्वेश्चन का सेगमेंट है। अगर आपको साइट पूछता है तो मसल्स का नाम भी याद रखना है, ठीक है। तो मसल्स का नाम क्या है? तो मसल्स का नाम है डेल्टॉइड मसल्स। बहुत सारे जो इंजेक्शन होते हैं, जैसे विटामिन के का इंजेक्शन होता है, विटामिन के का इंजेक्शन भी लगाते हैं, तो विटामिन के का इंजेक्शन थाई के अंदर लगाते हैं भाई साहब, वास्टस लेटरालिस मसल्स के अंदर लगाते हैं। आया, आया समझ में? तो आपको ये ध्यान में रखना है कि भाई साहब आपको क्या करना है, तो BCG का टीका है लेफ्ट साइड में लगाते हैं सर, डेल्टॉइड मसल्स के अंदर लगाते हैं सर। इसका जो एंगल है वो क्या रहेगा, सबसे बड़ी चीज है सर, आईवी रहेगा, आईएम रहेगा, आईडी रहेगा सर, सबक्यूटेनियस रहेगा। अगर फॉर्म ये देख लो, अब मेरे को ऑप्शन बनाने की जरूरत ही नहीं पड़ी, फटाफट ऑप्शन बन गए सर। आईवी लगाएंगे, आईएम लगाएंगे, आईडी लगाएंगे या एससी लगाएंगे, सबक्यूटेनियस लगाएंगे, इंट्राडर्मल लगाएंगे, इंट्रामस्कुलर लगाएंगे या इंट्रावीनस लगाएंगे। तो आंख बंद करके आपका ऑप्शन क्या जाएगा सर, इंट्राडर्मल, इंट्राडर्मल लगाएंगे सर। क्या लगाएंगे अपन, इंट्राडर्मल लगाएंगे। तो आपका जो एंगल है वो एंगल याद रखना है सर, कितना एंगल है, इंट्राडर्मल लगाएंगे। आया समझ में? इंट्राडर्मल आपको ये लगाना पड़ेगा, तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। ओके, चलते हैं आगे की तरफ। आगे की तरफ अगर हम चलते हैं कि नेक्स्ट अपन किस बातों का ध्यान में रखना है। ये सारी चीजें हैं BCG के बारे में बता रहा हूँ, और BCG का बहुत इंपॉर्टेंट है और BCG के बारे में हमेशा क्वेश्चन है वो क्या करता है, पूछा जाता है, इसीलिए BCG है वो बहुत जरूरी। सर पेपिला BCG लगाते हैं तो पेपिला अपीयर होता है, पेपिलाई अपीयर होती है सर, पेपिलाई अपीयर होता है। कब होता है अपीयर? पेपिलाई जो आपको देखने को मिलेगा दो से तीन वीक के अंदर आपको देखने को मिल सकता है, दो से तीन वीक तक आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। अगर आपका जो वहां पे इंजेक्शन लगाया वहां पे ग्रो भी तो हो सकता है मास, वहां से रप्चर्ड भी तो हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। कब हो सकता है? फोर से फाइव वीक के अंदर हो सकता है। कब हो सकता है? फोर से फाइव वीक के अंदर। और सर स्कार बन सकते हैं क्या? बिल्कुल स्कार बन सकते हैं, वहां पे परमानेंट स्कार बनते हैं। और ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि वहां पे स्कार हैं और हील होता है, स्कार एंड हीलिंग जो होता है वो सर कब रहेगा? तो वो रहेगा आठ से बारह वीक तक रहेगा। कितना? आठ से बारह वीक्स तक रहेगा। अगर सिंगल बेस्ट आंसर रहे तो आपको आठ पे टिक करना है, ठीक है। अगर आपको रेंज में पूछे तो आपको ध्यान में रखना आठ से बारह वीक। तो आपको ये स्कार यहाँ से क्वेश्चन एम्स के अंदर पूछा गया है, तो ये आपको ध्यान में रखनी है। सर पेपिला बनेगी, बिल्कुल बनेगी, दो से तीन वीक के अंदर बनेगी। सर ग्रो होगा वहां पे, बिल्कुल होगा। रप्चर्ड भी होगा, हाँ होगा। कब होगा सर? चार से पांच वीक के अंदर। सर वहां पे परमानेंट बनेंगे स्कार, बिल्कुल बनेंगे। भाई साहब कब बनेंगे? आठ से बारह वीक के अंदर बनेंगे। ठीक है, तो ये तीनों क्वेश्चन हैं वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना है सर। ठीक है, ओके। अब BCG का टीका है आप लगा रहे हैं सर, क्यों लगा रहे हैं BCG का टीका? आपके दिमाग में यही तो आएगा कि BCG का टीका है वो क्यों लगा रहे हैं सर? TB को प्रिवेंट करने के लिए सर, TB को प्रिवेंट करने के लिए लगाते हैं सर। ये TB का जो TB को प्रिवेंट क्या लाइफ लॉन्ग तक करता है? नहीं नहीं, इसका ड्यूरेशन होता है, लाइफ लॉन्ग तक नहीं करेगा। तो TB पहली बात तो हो, आप बताइए TB क्या होती है? TB होती है इसका जो पॉजिटिव एजेंट है, पॉजिटिव एजेंट है, पॉजिटिव एजेंट से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो पॉजिटिव एजेंट क्या है? Mycobacterium tuberculosis, Mycobacterium tuberculosis, Mycobacterium tuberculosis इसका क्या है? ये बैक्टीरिया है सर। किसका है सर? TB का है। तो इसके अगेंस्ट में अपन क्या लगाते हैं? BCG का टीका लगाते हैं, जिससे अपन क्या हो सके, TB से क्या कर सकते हैं, TB से प्रिवेंशन पा सके। तो प्रिवेंशन बेटर देन क्योर, इसीलिए मुझे क्या करना पड़ेगा, लगाना पड़ेगा। सर कितने टाइम तक लगाए ये जो TB का टीका, अपन BCG का टीका लगाते हैं वो TB के अगेंस्ट में, माइकोबैक्टीरिया ट्यूबरकुलोसिस के अगेंस्ट में वो लड़ सकता है। तो आपको याद रखना है 15 से 20 ईयर तक इसकी क्या रहती है, एफिशिएंसी रहती है। तो ये यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछ सकता है कि भाई साहब कितने टाइम तक आपका रह सकता है। तो टाइम ड्यूरेशन अगर मैं बात करूं तो टाइम ड्यूरेशन की बात करते हैं तो कितना, 15 से 20 साल तक BCG का टीका है वो इफेक्टिव रहेगा, TB बच्चों के अंदर नहीं होने देगा। आया है समझ में? ओके।